Hello everyone, last video में हमने एनिमल्स that नॉ ये स्टार्ट भी नहीं किया था, छोड़ दिया था। कंटिन्यू करेंगे यहीं से हम। आ, लेकिन कंटिन्यू करने से पहले एक बार अभी हम फिर से रिवाइज़ कर लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा था। सबसे पहले तो हमने एनिमल के कैरेक्टरिस्टिक के बारे में पढ़ा था, एनिमल्स की खास बातें क्या होती हैं, एनिमल्स को फूड क्यों चाहिए होता है, उसके पीछे रीज़न बताया था, ठीक है। फिर उसके बाद हमने थोड़ा सा इंसेक्ट्स के बारे में पढ़ा था। इंसेक्ट्स भी एक तरीके से एनिमल्स ही होते हैं, लेकिन ये बहुत छोटे एनिमल्स होते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हमने मूवमेंट्स के बारे में पढ़ा था, मूवमेंट्स एनिमल्स के, एनिमल्स में मूवमेंट्स के बारे में पढ़ा था। फिर उसके बाद फूड हैबिट्स के बारे में पढ़ा था। फूड हैबिट्स जो है, फूड हैबिट्स जो होते हैं वो सभी के बारे में हम पढ़ रहे थे और डिटेल में हमने पढ़ा था। क्या क्या पढ़ लिया था अभी तक हमने फूड हैबिट्स में। सबसे पहले तो हर्बीवोर्स के बारे में पढ़ा था। जो हर्बीवोर्स होते हैं वो क्या करते हैं कि उनके शार्प टीथ होते हैं और शार्प टीथ होते हैं और वो उन टीथ का फ़ायदा क्या होता है, उन टीथ की वजह से ही वो प्लांट्स को आराम से बाइट कर सकते हैं या फिर लीव्स को आराम से बाइट कर सकते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद कार्निवोर्स के बारे में पढ़ा था। कार्निवोर्स के जो जो टीथ होते हैं वो पॉइंटी टीथ होते हैं ताकि वो मीट को आसानी से फाड़ सकें। तो वो तो हो गए थे कार्निवोर्स, उसके एग्जाम्पल भी हमने देखे थे। और उसके बारे में ये भी पढ़ा था कार्निवोर्स भी दो तरह के होते हैं, एक वो एक वो एक्टिव वाले जो ताज़ा मीट खाना पसंद करते हैं, जो शिकार करके खाते हैं, और दूसरे जो बिल्कुल आलसी वाले होते हैं। फिर उसके बाद ओमनीवोर्स के बारे में पढ़ा था जिसमें हम आते हैं। ओमनीवोर्स क्या होते हैं, जो ऐसे जानवर या फिर ऐसे जीव जंतु जो दोनों ही चीज़ें खा लेते हों, जो मीट भी खा रहे हैं और जो प्लांट्स भी खा रहे हैं। और मीट्स और प्लांट्स खाने के लिए इनके दांत भी ऐसे ही बने हुए हैं। जो फ्रंट दो टीथ होते हैं ऊपर और नीचे के, वो बिल्कुल शार्प होते हैं ताकि वो बाइट कर सकें, और उसके बगल के दो पॉइंटी टीथ होते हैं, ठीक है। वो पॉइंटी टीथ क्यों होते हैं, ताकि वो चीज़ों को फाड़ सकें। अब उस हम क्या फाड़ने में इस्तेमाल करते हैं अपने वो पॉइंटी टीथ का, उसका इस्तेमाल हम करते हैं जैसे नमकीन का पैकेट फाड़ने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और, और क्या कर सकते हैं आप बता सकते हो उसके बारे में, है ना। चलो अब आगे बढ़ रहे हैं। एनिमल्स that नॉ। अब देखो ये वर्ड याद रखना है, नॉ, इसको ग्नॉ नहीं पढ़ते हैं, इसको नॉ पढ़ते हैं, जी साइलेंट होता है, ठीक है। तो इसको जी एन ए डब्ल्यू लिखते तो हैं लेकिन पढ़ते हैं एन ए डब्ल्यू, नॉ, ठीक है। नॉ मतलब होता है कुतरना, ठीक है। तो ऐसे जानवर जो कुतरते हैं, जो अपना भोजन खाने के लिए कुतरना पसंद करते हैं, या फिर उनके दांत की बनावट ऐसी होती है जिसकी वजह से ये आसानी से कुतर सकते हैं। तो कह रहा है कि animals like rat, squirrel, rabbit have pair of large and sharp front teeth. आपने देखा होगा, अगर रैट्स वगैरह को देखा होगा या रैबिट्स को देखा होगा, उनके दो दांत थोड़े से ज़्यादा बड़े होते हैं। तो वही कह रहा है कि animals like rat, squirrel, squirrel पता है आपको ना, गिलहरी, और rabbits have pair of large and sharp front teeth. इनके जो फ्रंट टीथ होते हैं वो थोड़े ज़्यादा लंबे होते हैं रिलेटिवली और ये शार्प होते हैं। These teeth help in biting the seeds, fruits and other plant materials. अब देखो, हमने हर्बीवोर्स के बारे में पढ़ा था ना, हर्बीवोर्स में जो जो भी जानवर होते हैं उनके फ्रंट टीथ शार्प होते हैं। तो ये भी एक तरीके से हर्बीवोर्स हैं, बस इनकी खास बात क्या है, ये हर्बीवोर्स तो हैं लेकिन ये जो है इनके दांत जो है वो वो शार्प तो हैं, इनके दांत थोड़े से रिलेटिवली ज़्यादा लंबे हैं बाकी सारे दांत के कंपेरिजन में। क्लियर है? फिर कह रहा है they gnaw their food so they are called gnawers. Gnawers इसको पढ़ते हैं या फिर नावर्स बोल सकते हैं। तो ये आपको याद रखना है, या फिर रॉडेंट्स। रॉडेंट्स जो है वो ज़्यादा पॉपुलर वर्ड है, नार्स कोई ज़्यादा नहीं बोलता। तो आप लेकिन अगर आपके सामने कोई बोल दे कि नार्स क्या बोलते हैं, तो आप बोल सकते हो कि ऐसे जानवर जिनके सामने के दांत रिलेटिवली ज़्यादा बड़े होते हैं और शार्प होते हैं, तो वो कुतरना पसंद करते हैं। ऐसे जानवर जो कुतरते हैं अपने भोजन करने के लिए, उन्हीं को बोलते हैं नार्स। ठीक है। और द द प्रोसेस ऑफ ये जो कुतरने वाला जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, नौ। ठीक है। तो अगर आप कुछ कुतर रहे हो तो आप बोल सकते हो कि मैं नौ कर रहा हूँ। ठीक है। तो ये करते क्या हैं, ये जो रैट्स का आपको पता ही है क्या खाते हैं, आपके घर में अनाज वगैरह हुआ उसको खा लिया, आपके घर में कपड़े वगैरह हुआ उसको कुतर दिया, फ्रूट्स वगैरह हुए उनको उनको जो है खा लिया। तो कुल मिला के आपके घर में ये रहते हैं और आपके घर में जो फूड आइटम्स है उसके ऊपर डिपेंडेंट है ये। तो ये भी बहुत ज़्यादा मेहनत करना नहीं पसंद करते। वैसे मेहनत का काम तो है, पकड़े भी नहीं जाना और आपका आपका खाना भी खा लेना, तो ये है तो बहुत मुश्किल का काम, लेकिन फिर भी ये करते हैं ये काम क्योंकि इनके पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। सकिंग एनिमल्स। सकिंग मतलब होता है चूसना। जैसे सकिंग आप ऐसे रिलेट कर सकते हो, जैसे आप आप आइसक्रीम खाते होगे तो आइसक्रीम को आप चूस के खाते हो। आप जब हाजमोला हाजमे हाजमोला जब खाते हो उसको चूस के आप खाते हो, है ना। तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं सकिंग। उसी को कह रहा है कि some animals suck liquid food. तो कुछ जानवर हैं जो लिक्विड फूड को सक करते हैं। लिक्विड मतलब जो पानी जैसा कुछ लिक्विड, लिक्विड को क्या बोल, तरल पदार्थ बोल सकते हैं हिंदी में। जैसे पानी हुआ, सूप हुआ, मिल्क हुआ, ये सारे लिक्विड फूड हैं। ठीक है। तो the babies of mammals like cats, dogs, pigs, cows, buffaloes, horses suck milk from their mothers. अब देखो मैमल्स ये वर्ड वापस से आया है, तो मैमल्स के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ।
तो मैमल्स ऐसे जानवर होते हैं जो मिल्क प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो मिल्क प्रोड्यूस करेंगे, उसका फ़ायदा क्या होगा? जब मिल्क प्रोड्यूस करेंगे तो उनके जो बेबीज़ होते हैं वो बेबीज़ उस मिल्क को पी सकते हैं, ठीक है, ड्रिंक कर सकते हैं। तो वो मिल्क क्या करता है, वो मिल्क जो है इनको फूड प्रोवाइड करता है। जब तक वो बच्चे बड़े नहीं हो जाते तब तक जो है वो अपने मदर के मिल्क के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। तो आप मैमल्स को क्या बोल सकते हो? मैमल्स ऐसे जानवर होते हैं जो मिल्क प्रोड्यूस करते हो, ठीक है, और उस मिल्क का यूटिलाइजेशन कहाँ पे होता है? उनके बच्चे जब होते हैं तो जैसे हम इंसानों में देख लो, आ, आपने आप जब छोटे रहे हो तो आपने अपनी मम्मी अपनी मम्मी का दूध पिया होगा, ठीक है। तो यही हम भी जो है, हम इंसान जो हैं, हम भी मैमल्स में ही आते हैं, क्योंकि हम हमारे में आ, हमारे में कुछ लोग हैं जो मिल्क प्रोड्यूस करते हैं। क्लियर है? फिर आगे है the leech sucks the blood of animals. Leech क्या होते हैं? आपने देखा होगा बारिश के मौसम में कुछ काले काले थोड़े लंबे लंबे से छोटे छोटे जो कीड़े टाइप के होते हैं वो गाय या भैंस के ऊपर आके चिपक जाते हैं बारिश के मौसम में खासकर, और वो छोड़ते नहीं और उनका जो है गाय भैंस का खून चूसते हैं, ठीक है। तो इन्हीं जानवरों को बोला, इन्हीं को जो बोला जाता है लीचेस बोला जाता है। इसका आगे मैंने फ़ोटो भी डाला हुआ है, आप देख लेना। Its mouth has suckers to stick and suck. तो इनका जो माउथ होता है, जो लीचेस होते हैं, इनका माउथ की बनावट ही ऐसी होती है, तो किसी चीज़ को आसानी से सक कर ले, किसी चीज़ को ऐसे चिपक लिया कि वो आसानी से छोड़ते ही नहीं है, तो आराम से चिपक जाते हैं किसी चीज़ के बॉडी पे, किसी इंसान के बॉडी पे चिपक सकते हैं, किसी जानवर के बॉडी पे चिपक सकते हैं, और वो तब तक नहीं छोड़ते हैं जब तक ये इनकी फूड की जो रिक्वायरमेंट है, ये खास करके ये ये ज़्यादातर ब्लड पीते हैं। आप सोचो ये ब्लड पी रहे हैं, ब्लड भी एक तरीके का लिक्विड ही है, क्लियर है। तो अपने फूड के लिए किसके ऊपर डिपेंडेंट हो रहा है? ये ब्लड के ऊपर डिपेंड है। और ब्लड कहाँ से मिला? दूसरे जानवरों से, क्लियर है। आगे कह रहा है mosquitoes and butterflies do not have a mouth और टीथ। मस्कीटोज़ और बटरफ्लाई के माउथ माउथ और टीथ होते ही नहीं है। जो बटरफ्लाइज हैं और मस्कीटोज़ मतलब मच्छर, मच्छर और बटरफ्लाई मतलब तितली, तितली के मुंह या फिर टीथ होते ही नहीं। अब ये क्या करेंगे? They have a tube through which it sucks juices from flowers and fruits. तो इनके ट्यूब्स होते हैं, ठीक है, ट्यूब्स होते हैं जिससे मतलब ये जो सामने की तरफ उनके निकला होता है बिल्कुल पतला पतला सा लंबा लंबा सा, वो ट्यूब्स होते हैं जिससे ये सक करते हैं जूस को। जैसे जो बटरफ्लाइज होती हैं इनके ट्यूब से ये क्या करती हैं, ये फ्लावर्स पे जाके बैठ गए और फ्लावर्स पे बैठ के उसमें से जो स्वीट जूस होता है उसको सक करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। This tube is called proboscis. अब प्रोबोसिस ये वर्ड भी याद रखना है। प्रोबोसिस क्या होते हैं?
जैसे mosquitoes poke pokes its proboscis and sucks blood from the skin of animals. Mosquitoes जो होते हैं अपने प्रोबोसिस जो होते हैं उनको चुभाते हैं। तो जो जो हम बोलते हैं ना सुई सुई लगा के चला गया ये मस्कीटो, तो वो सुई जो है, वो जो नीडल है, उस नीडल को क्या बोलते हैं? प्रोबोसिस। क्लियर है? तो I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। और प्रोबोसिस ये वर्ड बिल्कुल नहीं भूलना है। तो प्रोबोसिस किनके किनके होते हैं? जिनके माउथ या फिर टीथ नहीं होते हैं और उनके ट्यूब लाइक कोई स्ट्रक्चर होता है लंबा सा, बिल्कुल पतला सा, वही होता है प्रोबोसिस। क्लियर है? चलो अब आगे बढ़ते हैं, देख लेते हैं। जैसे ये देखो, जैसे सकिंग एनिमल्स के बारे में हम बात कर रहे थे, तो डॉग्स हैं। डॉग यहाँ फीमेल डॉग है, फीमेल डॉग के बच्चे जो हैं उसके जो है मिल्क सक कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे कैट के भी बच्चे जो हैं वो मिल्क सक कर रहे हैं, ठीक है। कैट आराम से सो रहे हैं और उसके बच्चे जो हैं अपने फूड के लिए अपने माँ के दूध पे डिपेंडेंट हो रहे हैं। क्लियर है? और ऐसे ये देखो लीचेस के बारे में बात कर रहा था, तो लीचेस के देखो ये सामने के मुंह की बनावट ही ऐसी है कि किसी चीज़ पे जाके एकदम सक कर लेते हैं, चिपक जाते हैं, ठीक है। और हमने प्रोबोसिस के बारे में बात किया था, तो ये जो है सामने का जो इनका हिस्सा होता है बटरफ्लाइज के, वो प्रोबोसिस होते हैं। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा I hope. अब आगे पढ़ते हैं। Some animals like cats and dogs lick liquid food, milk and water with the help of their tongues. कुछ जानवर हैं वो क्या करते हैं, वो अपने लिक्विड फूड को कैसे खाते हैं, वो चाट चाट के खाते हैं, जैसे डॉग्स हुए या फिर कैट्स। अगर आपके आपने तो कभी देखा होगा, और ख़ास करके आपने देखा ही होगा आपके आसपास में कुत्ते और बिल्ली तो घूमते ही रहते होंगे। यहाँ तक कि ये पानी भी अगर पीते होंगे तो देखना है वो चाट चाट के पीते हैं, चाट चाट के, और वो ख़त्म भी कर देते हैं, ठीक है। तो ये इसमें भी अब आप सोच लो कि कितने ज़्यादा वैरायटीज़ हैं, इतना तो हम पढ़ रहे हैं, इसके अलावा भी कितनी सारी चीज़ें होंगी जिनको जिनके बारे में हमें नहीं पता होगा, कितने सारे तरीके के नए तरीके के एनिमल्स होते होंगे जिनके बारे में हमें नहीं पता होगा, ठीक है। Spiders makes web and trap the fly and eats it up. तो क्या करते हैं स्पाइडर्स जो होते हैं वो वेब बनाते हैं, जाल बन बुनते हैं, आपने देखा भी होगा। तो जाल बुनते हैं। अब क्या है कि ये जो जाल होते हैं इतने पतले पतले, कई बार तो हमें नहीं दिखता, ठीक है। तो जो कीड़े होते हैं, छोटे इंसेक्ट्स होते हैं, वो इसके आ, क्या कहते हैं, जाल को नहीं देखते हैं और इसके आर पार जाने की कोशिश करते हैं। जैसे जाने की कोशिश करेंगे वैसे जाल में आके वो ट्रैप हो जाते हैं, उसमें जाके फंस जाते हैं। अब फंस जाएगा तो उसके बाद जो है वो इंसेक्ट को जो है आराम से खा लेगा, क्योंकि इंसेक्ट अब बाहर निकल नहीं सकता। तो आराम से इंसेक्ट के पास जाता है और थोड़ा थोड़ा करके आराम से धीरे धीरे करके उनको इंसेक्ट्स को ये खाते हैं। क्लियर है? The earthworms feed on decaying animals and plants found in the soil. जो अर्थवर्म्स हैं, अर्थवर्म्स मतलब वही जो आपने देख देखा होगा बारिश के मौसम केचुए बहुत सारे बाहर निकलते हैं। वो क्या करते हैं, वो किस पे डिपेंड करते हैं? जो ऐसे जानवर होते हैं जो सड़ने लगे हैं, ऑलमोस्ट सड़ चुके हैं, या फिर ऐसे प्लांट्स जो ऑलमोस्ट सड़ चुके हैं, उन पे डिपेंडेंसी है इनकी अर्थवर्म्स की। और ये कहाँ पे मिलेंगे? वही सॉइल के अंदर मिलते हैं। तो सॉइल के अंदर ये मिलेंगे और सॉइल के बाहर जहाँ पे कुछ सड़ा गला मिला उसके आसपास में जो है ये ज़मीन से बाहर निकलते हैं और उसको फूड को खा के वापस से ज़मीन में चले जाते हैं। क्लियर है? तो आज के लिए बस इतना ही, बाकी नेक्स्ट टाइम कंटिन्यू करेंगे। Thank you.